हेलो फ्रेंड्स, माई फूट कॉर्णर में आपका स्वागत है आज मैं आपके साथ नवराती स्पेशल स्नैक्स की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो बहुती कम इंगेडेंट्स में बन कर तयार हो जाते हैं और खाने में बहुती टेस्टी लगते हैं जलिए स्टार्ट करते हैं बनाना यह मैंने 200 ग्राम साबुदाना ले लिया है 100 ग्राम कच्ची मूफ्री लिये और 4 उबले हुए आलू ले लिये साबुदाने को हम थोड़ा सा रोश्ट कर लेंगे साबुदाने को हमने रोश्ट कर लिया है अब हम इसे बाउल में निकालकर इसे थोड़ी देर ठंडा कर लेंगे अब हम कच्ची मूफ्री को भी थोड़ा सा रोश्ट कर लेंगे यह भी रोश्ट होगी है इसे भी हम बाउल में निकालकर थोड़ा ठंडा कर लेंगे जब तक मूफली और साबूदाना थंडा हो रहे हैं तब modo को ग्रेट कर लेंगे सारे मालूओं को मैने ग्रेट कर लिया है साबूदाना थंडा हो गया है इसे हम मिक्सर में डालकर इसे पाउडर बना लेंगे साबू दाने को हमने ये अच्छे से पीस लिए है अब मूफली के चिलकों को हम उपर से निकाल देंगे जितना हो सके मूफली को भी हम गाइंडल में डाल कर इसका दरदरा पाउडर गना लेंगे मूफली को हमने पीस लिया है अब साबू दाने के पाउडर को हम अलू में डाल देंगे जो हमने ग्रेट किये थे मुफली के पाउडर को भी हम इसमें एड़ कर देंगे अब इसमें सेंधा नमक डाल देंगे स्वाधन साथ एक चुटाई जनमंच कालिविश पाउडर डाल देंगे थोड़ा सा धनिया डाल देंगे अब इन सब को अच्छे से मिक्स करके इसका डो रेडी कर लेंगे इसमें हम एक चमच ओयल डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे वी डो एक डम रेडी हो गया है एक प्लेट पे एक जमच ओयल लगा कर इसे अच्छे से ग्रीज कर लेंगे डो को हम प्लेट पे डाल के इसे सेट कर लेंगे बिल्कुल इसी तरह से फ्लैट करके हमेसे सेट कर लेंगे आज मैं स्नैक्स बनाने के लिए ये कुकी कटर का यूज़ कर रही हूँ ये देखिए इससे शेप भी कितनी अच्छी आ जाती है और देखने में भी सुन्दा लगते हैं इसी तरह से हम सारे रेडी कर लेंगे हमने सारे रेडी कर लिए अब हम इने फ्राई करेंगे ओल को हम पहले गरम कर लेंगे अब हम सारे स्टार्स इसमें फ्राई कर लेंगे इसे हम मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे दोनों साइड से इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे अब ये क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन हो गए है इसे हम निकाल लेते हैं पाकी के भी सारे हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे अब ये स्नैक्स बनकर एक दम तयार हैं देखने में भी कितने अच्छे लगते हैं और खाने में उतने ही टेस्टी अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दमाना ना भूले बेल आइकन दमाने से आपको मेरी नई डिश की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी थेंक्यू पर वाचिंग